हिंडनबर्ग की एक रिपोर्ट और 30 दिन के अंदर अडानी की दौलत में लग गया तगड़ा सेंध। ये तो आप सब जानते हैं कि कैसे हिडनबर्ग ने अडानी की कंपनी और उनके शेयरों का बुरा हाल कर रखा है, लेकिन इससे भी बुरा हाल हमारे पड़ोसी पाकिस्तान का हो चुका है। आलम यह है कि पाकिस्तान तेजी से कंगाली की ओर दौड़ लगा रहा है। अब तो आईएमएफ और दूसरी एजेंसियों का कर्ज चुकाना भारी पड़ रहा है। पाकिस्तान पर विदेशी कर्ज लगभग 121.75 अरब अमेरिकी डॉलर के पार जा चुका है। अब पाकिस्तान के सामने चुनौती है कि वो आखिर ये कर्ज कैसे चुकाएगा। वहीं अपने देश का एक अकेला बिजनेसमैन गौतम अडानी, जिनकी इससे ज्यादा रकम तो 30 दिन में डूब चुकी है। दरअसल जब से हिडनबर्ग की रिपोर्ट आई है, तब से अडानी ग्रुप की कंपनियों का मार्केट कैप करीब 132 अरब डॉलर गिर चुका है। पाकिस्तान में कंगाली और कर्ज का आलम यह है कि वहां रोजमर्रा की चीजें मसलन आटा, दाल, चावल, दूध, दही जैसे सामानों की कीमत आसमान पर पहुंच चुकी है। एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान पर इस समय देश की जीडीपी का 70 फीसदी कर्ज है। सरकार आंकड़ों की बात करें तो पाकिस्तान पर सरकारी लोन और दूसरी देनदारियां करीब 400 लाख करोड़ पाकिस्तानी रुपए की हो चुकी है। केवल सरकारी क्षेत्र की ही कर्जों की बात करें तो यह आंकड़ा 2.3 लाख करोड़ रुपए बकाया है। फोर्ब्स की रिपोर्ट के मुताबिक अडानी ग्रुप की कंपनियों में 24 जनवरी के बाद से भारी गिरावट दर्ज की गई है। 24 जनवरी के बाद से अडानी ग्रुप की कंपनियों का मार्केट कैप 132 अरब डॉलर गिर चुका है। वहीं अडानी ग्रुप के मुखिया गौतम अडानी की नेटवर्थ की बात करें तो यह जनवरी के पहले 127 अरब डॉलर की थी, जो अब घटकर 47 अरब डॉलर पर आ गई है। मतलब जितना अडानी ने 30 दिनों के भीतर गंवा दिया, उतने में पाकिस्तान का कर्ज उतर सकता था और वहां की कंगाल हालत में काफी हद तक राहत मिल सकती थी।